दोस्तों, आप लोग तो जानते ही होंगे कि हिंदू धर्म में हर महीने कोई ना कोई व्रत त्योहार आती ही रहती है और दोस्तों इनका हमारे जीवन में कोई ना कोई खास महत्व जरूर होती है। दोस्तों उनमें से एक है सोमवती अमावस्या। वैसे तो अमावस्या हर महीने आती ही है, लेकिन फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष पर पड़ने वाली अमावस्या को सोमवती अमावस्या कहते हैं। सोमवती अमावस्या व्रत पर पितरों को जल और तिल देने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। दोस्तों बता दें कि इस दिन व्यक्ति को खान पान में विशेष ध्यान देना चाहिए। गलत चीजों का सेवन से भारी नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। दोस्तों आइए आपको इस वीडियो में बताते हैं कि सोमवती अमावस्या के दिन क्या खाना चाहिए और क्या नहीं। सोमवती अमावस्या के दिन अब हम आपको बताते हैं कि इस बार सोमवती अमावस्या आठ अप्रैल दो हज़ार चौबीस को मनाई जाएगी। इस दिन खास तौर पर महादेव की पूजा की जाती है और इस दिन मां लक्ष्मी की पूजा करने से भी विशेष फल की प्राप्ति होती है। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि इस दिन क्या खाना चाहिए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ही माता रानी, जो कोई भी आपके चरणों में लाइक एवं सब्सक्राइब समर्पित करें, उसके घर में कभी भी धन वैभव एवं ऐश्वर्य की कोई भी कमी नहीं होने देना। चलो जानते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि अमावस्या के दिन सात्विक भोजन करना चाहिए। अगर आप लोग उस दिन सात्विक भोजन ग्रहण करते हैं तो आपको संतुष्टि मिलती है और आपके शरीर में दिन भर ऊर्जा बनी रहती है। अगर आप अमावस्या के दिन व्रत रख रहे हैं तो व्रत के खाने में आपको सिर्फ सेंधा नमक इस्तेमाल करना है। इस दिन आपको साबूदाना बिल्कुल भी नहीं खाना है, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। इसके अलावा अगर आप इस दिन व्रत रख रहे हैं तो सोमवती व्रत के दिन फूल, पान, हल्दी, सिंदूर और सुपारी की भंवरी दी जाती है। इस दिन सभी लोग अपने अपने हिसाब से फल, मिठाई, सुहाग सामग्री, खाने की सामग्री इत्यादि चीज लेकर भंवरी लगाते हैं और यही सारी चीज खाई भी जाती है। अब चलिए आपको बताते हैं सोमवती अमावस्या के दिन क्या नहीं खाना चाहिए। तो आपको बता दें कि अमावस्या के दिन आपको भूलकर भी मांस और मदिरा को घर पर नहीं लाना चाहिए। इस दिन प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे पितृ नाराज हो सकते हैं। वहीं आप इस दिन लौकी, खीरा, जीरा, चना, सरसों के साग का भी सेवन नहीं कर सकते। दोस्तों धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक इस दिन पुरुष भी व्रत रख सकते हैं। अगर स्त्री या पुरुष गंगा में स्नान करके दान करने का काम करते हैं तो भगवान विष्णु अत्यधिक प्रसन्न होते हैं। इस दिन महात्मा, साधु और ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए और उन्हें वस्त्र या कंबल दान में देना चाहिए।